हेलो फ्रेंड्स, टेक्नोलॉजी दिनेश में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग TDS का किस तरीके से एंट्री किया जाता है tally prime software में लाइव प्रैक्टिकल सेशन के साथ में विथ एग्जांपल एंड उसका क्या क्या रेट चार्ट रहता है, ये सब के बारे में मैं आज आप लोग को बताने वाला हूँ। तो बने रहिए इस वीडियो का अंत तक का एंड एंजॉय कीजिए आज का ये लेसन जिसका नाम है आपका TDS, tax deducted at source. सबसे पहले जानते हैं tax deducted at source क्या होता है। जैसे कि मैं आप लोग को बताया TDS का मतलब होता है tax deducted at source. तो ये एक means of collecting income tax है, किसका? India का, under Indian income tax act 1961 के तहत टैक्स कलेक्ट करने का एक मीन है, एक माध्यम है, एक जरिया है। तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, any payment cover under these provisions shall be paid after deducting prescribed percentage. तो जैसे कि इस नियम के तहत अगर हम लोग कुछ भी ऐसे कुछ प्रोफेशनल चार्जेस वगैरह पे कर रहे हैं या कोई भी इस टाइप का पैसा देते हैं जहाँ पे आपका थ्रेशोल्ड लिमिट मान लीजिए एट ए टाइम आपका तीस हज़ार या पचास हज़ार होता है, तो इसमें बहुत सारे हैं, मैं आगे चल के आपको बताने जा रहा हूँ। तो उसमें हम लोग क्या करते हैं, कुछ परसेंटेज जिनको हम लोग को देना रहता है उससे टैक्स डिडक्ट कर देते हैं और बाकी का पेमेंट करते हैं, और जो डिडक्ट करते हैं टैक्स उसको हम लोग गवर्नमेंट को पे करते हैं। तो it is managed by the central board of direct taxes CBDT and is the part of the department of revenue management. तो ये क्या किया जाता है, it is deducted from the buyer under various head at present incomes from several sources, जैसे कि आपका सैलरी से हो गया, interest on securities, debentures, deemed dividend fund, winning from lottery और crossword puzzles, winning from horse race, तो ऐसे बहुत सारे हैं। तो आगे मैं आपको सीधा दिखाता हूं कि क्या क्या है आपका TDS नेचर ऑफ पेमेंट, जहां पे हम लोग को TDS डिडक्ट करना पड़ता है। तो सीधा मैं आपको ले लेता हूं, एक और मैं फाइल यहाँ पे आप लोग के लिए रखा हूँ, रेट चार्ट है। तो TDS and TCS rate chart मैं आज आप लोग को TDS के बारे में बताने जा रहा हूं, और जो भी प्रैक्टिकल हम लोग आज लाइव देखने वाले हैं वो TDS का है। तो फिलहाल आप इसको एक बार ध्यान में रखिए। फाइनेंशियल ईयर जो है 2021 का एंड असेसमेंट ईयर जो है 21-22 का ये रिवीजन है। तो इसमें आप लोग देख सकते हो यहाँ पे आपका TDS rate chart section धारा के तहत 192 अगर देखेंगे, नेचर ऑफ पेमेंट आपका अगर सैलरी है तो यहाँ पे कुछ थ्रेशोल्ड लिमिट वगैरह सब दिया हुआ है। तो जिसमें लागू होगा उसमें आपको TDS डिडक्ट करना है और जिसमें नहीं है उसमें आपको देने का कोई ज़रूरत भी नहीं है। उस तरीके से अगर हम लोग देखेंगे यहाँ तो इंटरेस्ट अगर बैंक का आपका चालीस हज़ार से ज़्यादा आ रहा है तो यहाँ पे भी आपको कुछ TDS पे करना पड़ेगा, मतलब डिडक्ट करना पड़ेगा।
जैसे कि 7.50 ये अभी रिवाइज्ड है, उससे पहले 10% था। उसी टाइप का अगर विनिंग फ्रॉम लॉटरीज, अगर आप लॉटरी से विन कर रहे हो और उसमें से अगर आपका income लॉटरी से अगर आप 10,000 से ज़्यादा विन करते हो तो यहाँ पे आपको 30% गवर्नमेंट को पे करना पड़ेगा। तो रिवाइज्ड जो है ये भी आपका 30% है। तो इस तरीके से यहाँ पे बहुत सारे हैं, ये आपको इंटरनेट से मिल जाएगा। रेट चार्ट पीडीएफ मार देने से आपको देखने के लिए मिल जाएगा, इंटरनेट से आप डाउनलोड करके इसको फॉलो कर सकते हो। तो आज मैं जो बताने वाला हूँ खास करके प्रोफेशनल फीस हम लोग चार्ज करेंगे तो उसका हम लोग लेंगे। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे नीचे तरफ देख सकते हो, धारा 194J professional fees and technical fees etcetera है। अगर आप 30,000 से ज़्यादा प्रोफेशनल फीस अगर चार्ज करते हो तो इसमें से आपको TDS डिडक्ट कराना पड़ेगा। कितना? 10%। ये पुरानी अभी जो चल रहा है 20-21 के तहत, अगर 21-22 का अगर हम लोग कंसिडर करेंगे तो इसमें हम लोग को कुछ परसेंटेज में गिरावट देखने के लिए मिलेगा, जैसे कि 7.50 अभी रिवाइज्ड लागू होने वाला है। तो चलिए अब मैं सीधा आपको लाइव प्रैक्टिकल क्वेश्चंस लेके चलता हूँ, दिखाता हूँ। उसके बाद सीधा हम लोग कैसे उसको टैली में एंट्री करेंगे, खास करके टैली प्राइम में, उसके बारे में हम लोग देखने वाले हैं। आज जो हम लोग प्रैक्टिकल सेशन देखने वाले हैं TDS को लेके, उसके लिए मैं एक क्वेश्चंस आप लोग के लिए यहाँ पे लिख के रखा हूँ, आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हो। जैसे कि received invoice from RD Associates chartered accountant towards internal audit of accounts 35,000, उसमें से बत्तीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर सेवन पॉइंट फाइव परसेंट हिसाब से मैं यहाँ पे लिया हूँ। Paid to RD Associates towards the invoice after deducting TDS छब्बीस सौ पच्चीस रुपया टैक्स डिडक्ट करने के बाद में हम लोग उनको पे किए हैं। उसके बाद आपका नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन इसमें बताया गया है, छब्बीस सौ पच्चीस रुपया हम लोग पेड किए from bank towards TDS on internal audit to the authorised bank treasury. अब इसको हम लोग कैसे टैली प्राइम में पास करेंगे उसके बारे में अभी हम लोग लाइव प्रैक्टिकल सेशन देखने वाले हैं। टैली प्राइम सॉफ्टवेयर ओपन करने के बाद सबसे पहले हम लोग एक कंपनी क्रिएट करेंगे। यहाँ पे हम लोग कंपनी का नाम देंगे पहले, जैसे कि हम लोग RD COMPUTER मान लीजिए मैं यहाँ पे दे देता हूँ, ये मेरा कंपनी का नाम है। सपोज मेलिंग्स नेम वगैरह आपको देना है, एड्रेस जहाँ पे रहेगा वो सारे के सारे देना है, ये सब आपको पता है। मैं यहाँ पे बस फटाफट तुरंत ऐसे ही स्किप कर देता हूँ थोड़ा बहुत दे के। फिर आप आगे आपको बढ़ जाना है। आगे जाने के बाद में यहाँ आपको सेव कर लेना है, कंट्रोल ए प्रेस करना है। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मेरा कंपनी क्रिएटेड सक्सेसफुली लिखा हुआ है। उसके बाद यहाँ पे आपका टैक्सेशन में सीधा आपको देखने के लिए मिलेगा enable tax deducted at source TDS। तो मैं आपको बताऊं आज हम लोग जो प्रैक्टिकल करने वाले हैं वो है आपका TDS. तो यहाँ पे आपको TDS को बस येस कर लेना है। उससे पहले हम लोग जीएसटी वगैरह को ऑफ कर लेते हैं क्योंकि इसका कोई काम नहीं है, इसको मैं नो किया। फिर आगे बढ़ा, यहाँ पे आपको TDS को येस कर लेना है। वाई प्रेस करके आप जैसे एंटर दबाएंगे तो यहाँ पे आपको 10 रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह सब देना रहता है। तो ये आपका 10 जो होता है टैक्स असेसमेंट नंबर होता है, ये आपका खास करके 10 डिजिट अल्फा न्यूमेरिक नंबर होता है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग कोई भी एक रजिस्ट्रेशन नंबर डालते हैं, जैसे मैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल ले लेता हूँ एक दो तीन चार और कुछ नंबर्स आपका और फिर एक आपका अल्फ़ाबेट। टेन रजिस्ट्रेशन नंबर देने के बाद में आपको tax deduction and collection account number देना है। ये भी आप उसी तरीके से सेम टाइप का आप रख सकते हो, जो भी आपका नंबर रहेगा। जैसे मैं यहाँ पे दे देता हूँ ये वाली, और ये मान लीजिए मेरा अकाउंट नंबर है, टेन नंबर है, जो TCS एंड TDS के लिए यूज किया जाता है। उसके बाद ये हमारा एक कंपनी का है, तो यहाँ पे हम लोग डिडक्टर टाइप में कंपनी रखेंगे, डिडक्टर ब्रांच डिवीजन, जहाँ पे आपका टैक्स डिडक्ट होगा। जैसे कि यहाँ पे मैं दिया मान लीजिए नुआपड़ा। ब्रांच डिवीजन देने के बाद में फिर से हम लोग को आगे बढ़ जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको set alter details person responsible अगर कोई है तो उसका डिटेल्स आप दे सकते हो। फिलहाल मैं इसको सब स्किप कर रहा हूँ। मैं आगे आपको बताऊंगा क्या चीज़ आपको फिर करना है और किससे आपका TDS डिडक्ट होगा। ये आपका सेटिंग था, इसको आप आपको फटाफट सेव कर लेना है। मैं यहाँ पे कंट्रोल ए दबा के इसको सेव कर लिया, तो मेरा TDS का सेटिंग हो चुका है। अब हम लोग का नेक्स्ट काम जो है वो है खास करके आपका लेजर क्रिएट करना है। तो आपको जाना है पहले क्रिएट में जाना है। क्रिएट में जाने के बाद हम लोग यहाँ पे लेजर बनाएंगे। तो उससे पहले मैं आपको बता दूं, हम लोग जो आज प्रैक्टिकल देखने वाले हैं उसका TDS नेचर क्या है, सबसे पहले उसको क्रिएट कर लेंगे, क्योंकि हम लोग लेजर में उसको सिलेक्ट करने वाले हैं। तो उसके लिए आपको जाना है क्रिएट में। क्रिएट में जाने के बाद में यहाँ नीचे तरफ आप लोग देख सकते हो TDS नेचर ऑफ पेमेंट्स लिखा हुआ है। तो ये आपको फर्स्ट माइंड में सेटअप करना है, क्या नेचर के लिए आप TDS डिडक्ट करा रहे हो। जैसे कि मैं आप लोग को बताया कि आज हम लोग जो देख रहे हैं ये fees for professional and technical service के लिए चार्ज करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ fees for professional and technical service. उसके बाद आपको आगे बढ़ जाना है। सेक्शन में आप लोग को बताया था ये जो होता है 194 जे धारा के तहत होता है। 194 जे यहाँ पे आपको मेंशन करना है। उसके बाद आगे बढ़ जाना है। पेमेंट कोड अगर कुछ है तो यहाँ पे आप दे सकते हो, जैसे कि मैं पेमेंट कोड ऐसे ही ये डाल दिया हूँ। उसके बाद आपका रेमिटेंस कोड अगर रहेगा तो देना, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। Rate for individual with PAN, अगर पैन है तो कितना परसेंट आपको कटवाना है। जैसे कि मैं आपको बताया मैं रिवाइज रेट में देने वाला हूँ तो 7.5% मैं यहाँ पे दे देता हूँ। अगर आपके पास पैन कार्ड है तो 7.5% डिडक्ट होगा। अगर आप अदर डिडक्टिव टाइप हो तो कितना आपको देना है यहाँ पे भी आप मेंशन कर सकते हो। उसके बाद जैसे कि थ्रेशोल्ड लिमिट, अगर आपका फीस जो है प्रोफेशनल फीस जो आप चार्ज कर रहे हो वो अगर तीस हज़ार से ज़्यादा है, मैं आपको रेट चार्ट में बताया था, तो तभी आपको 7.5% यहाँ पे पे करना पड़ेगा, डिडक्ट कराना पड़ेगा अपना जो भी income आ रहा है वहाँ से। तो यहाँ पे आपको देने से भी ठीक है, अगर आप नहीं देते हो तो 7.50% कट जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे 30,000 दे देता हूँ लिमिट, क्योंकि हम लोग को पता है 30,000 है। फिर इसको आपको फटाफट एक्सेप्ट करके सेव कर लेना है। ये मेरा बन गया है TDS नेचर ऑफ पेमेंट। अब आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने के बाद अब नेक्स्ट काम है हम लोग का लेजर क्रिएट करना। अभी जो भी हम लोग को ट्रांजेक्शन करना है उसके लिए क्या क्या लेजर चाहिए वो हम लोग क्रिएट करेंगे।
लेजर के अंदर में जाना है। सबसे पहले हम लोग बनाएंगे किनको हम लोग पे कर रहे हैं। जैसे कि मैं आपको बताया कि आरडी एसोसिएट्स को पे करना है तो ये हमारा क्रेडिटर बनेंगे। यहाँ पे आपको लिखना है आरडी एसोसिएट्स, तो ये मेरा सन्ड्री क्रेडिटर्स हैं जो हमारे लिए काम कर रहे हैं, मतलब उनसे हम लोग परचेस कर रहे हैं किस चीज़ का, अकाउंट ऑडिट करने के लिए, तो ये हमारा क्रेडिटर हो जाएंगे। फिर आगे बढ़ के जाना है आपको यहाँ पे इज TDS डिडक्टेबल, इसको आपको ध्यान में रखना है, इसको येस कर लेना है। फिर आगे बढ़ता जाना है, डिडक्टिव टाइप में आपको यहाँ पे ले जाना है इंडिविजुअल HUF रेसिडेंट, ये रेसिडेंट है मान लीजिए। उसके बाद deduct TDS in same voucher आपको येस रखना है। कहाँ का है आरडी एसोसिएट्स जो हमारा ऑडिट कर रहे हैं वो, सपोज वो मान लीजिए यहाँ से है नुआपड़ा से, मैं यहाँ पे दे दिया उनका बाकी का डिटेल्स। फिर आपको पिन कोड वगैरह जो भी है सब साथ में डालना है। उसके बाद आगे बढ़ते जाना है, उनका अगर पैन नंबर है तो जैसे कि मैं आपको बताया था, तो यहाँ पे हम लोग पैन नंबर देंगे। तो पैन जो होता है आपका फाइव अल्फ़ाबेट होता है, उसके बाद फोर डिजिट होता है जो भी, उसके बाद एक और अल्फ़ाबेट होता है। तो इसके लिए मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। उसके बाद आपका प्रोवाइड पैन डिटेल्स वगैरह जैसे कि रहेगा तो यहाँ पे आप चाहो तो दे सकते हो बाकी का डिटेल्स, अगर नहीं है तो आप छोड़ सकते हो। फिर आगे बढ़ना है, आगे बढ़ने के बाद इसको आपको सेव कर लेना है। ये हमारा फर्स्ट लेजर था। उसके बाद हम लोग सेकंड में बनाएंगे इंटरनल ऑडिट एक्सपेंस। ऑडिट के लिए हम लोग खर्चा दे रहे हैं तो यहाँ पे लिखेंगे इंटरनल ऑडिट एक्सपेंस। ये हमारा है इनडायरेक्ट एक्सपेंस, तो यहाँ पे हम लोग ले जाएंगे इनडायरेक्ट एक्सपेंस से सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे आगे बढ़ के जाना है इज TDS एप्लीकेबल, इसको आपको करना है एप्लीकेबल। स्पेस बार दबाने के बाद यहाँ से आपका आ जाएगा एप्लीकेबल। नेचर ऑफ पेमेंट आपको सिलेक्ट करना है, हम लोग कुछ देर पहले बनाए थे, fees for professional and technical service के लिए है। उसके बाद बाकी आपको एक्सेप्ट करके सेव कर लेना है। दो लेजर हम लोग बनाए हैं। उसके बाद हम लोग TDS भी डिडक्ट करेंगे, तो उसके लिए एक और लेजर बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ TDS मान लीजिए on internal audit, on internal audit, ये भी हम लोग को एक क्रिएट करना है। ये हमारा ड्यूटीज एंड टैक्सेस में जाएगा जो गवर्नमेंट को पे करना है। ये आपको ले जाना है यहाँ से TDS. उसके बाद नेचर ऑफ पेमेंट में आपको सिलेक्ट करना है fees for professional and technical service, इसको भी आपको एक्सेप्ट करके सेव कर लेना है। तो लगभग हम लोग को जितना लेजर चाहिए लगभग हम लोग बना चुके हैं। क्वेश्चन में मैं बताया था कि बैंक से पेमेंट होगा, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक बैंक भी बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे एक्सिस बैंक ले लेता हूँ। एक्सिस बैंक लेने के बाद में ये मेरा अंडर ग्रुप है बैंक अकाउंट, तो यहाँ से आपको ले जाना है बैंक अकाउंट्स। बाकी का डिटेल्स आपको यहाँ पे डालना है, आपका बैंक का डिटेल्स मैं स्किप कर रहा हूँ। बाकी जो भी एड्रेस वगैरह है सारे के सारे इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे डाल सकते हो और फटाफट इसको सेव कर लेना है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, मैं बैंक में कुछ ओपनिंग बैलेंस डाल देता हूँ ताकि मैं जब भी पेमेंट करूँगा तो मेरे को कोई दिक्कत नहीं आएगा। फॉर एग्जांपल यहाँ ओपनिंग बैलेंस में मैं अभी फिफ्टी थाउजेंड फिलहाल मेरा बैंक में डाल देता हूँ। तो ये मेरा फिफ्टी थाउजेंड है क्योंकि मैं थर्टी फाइव थाउजेंड टोटल पे करूँगा, उसमें से हम लोग जो ऑडिट कर रहे हैं उनको पे करेंगे thirty two thousand something and two thousand something हमारा TDS पे होगा। तो इसको आपको एक्सेप्ट कर लेना है। तो हम लोग को जितना भी चाहिए लगभग हम लोग लेजर क्रिएट कर चुके हैं। अब नेक्स्ट है हम लोग का वाउचर एंट्री करना। तो सबसे पहले हम लोग जर्नल वाउचर पास करेंगे। तो उसके लिए आपको जाना है वाउचर्स में। वाउचर में जाने के बाद में यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जर्नल लिखा है। अगर नहीं रहेगा तो सीधा यहाँ से आप F7 press करके जर्नल में भी जा सकते हो, अगर कोई दूसरा वाउचर है तो। यहाँ पे आपको DR करना है। सबसे पहले कितना पेमेंट DR होगा, क्यों होगा, ये आपको डिटेल्स में देना है। फॉर एग्जांपल अभी मैं आप लोग को जो बता रहा हूँ एक्सपेंस इंटरनल ऑडिट के लिए दे रहे हैं, तो यहाँ पे इंटरनल ऑडिट एक्सपेंसेस आपको सिलेक्ट करना है। टोटल हम लोग को क्वेश्चन में कितना बोला गया था, thirty five thousand, thirty five thousand हम लोग ले लिए। अब क्या करेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। क्यों है ये fees for professional technical service, फिर उसके बाद आपको आगे बढ़ता जाना है। फिर यहाँ पे आपको CR करना है। तो इसमें से आपको बताया गया है कि दो तरीके का पेमेंट होगा। एक होगा इंटरनल ऑडिट के लिए किनको देना है, आरडी एसोसिएट्स को देना है, और बाकी जो है टैक्स TDS कटेगा वो गवर्नमेंट को जाएगा। तो उसके लिए हम लोग दो लेजर यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। तो CR करेंगे आरडी एसोसिएट्स को। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो thirty two thousand three hundred seventy five ले गया है, क्योंकि हम लोग पहले से मेंशन कर दिए थे 7.5%, तो इसके लिए उतना ही लिया है और क्वेश्चन में भी इतना बोला गया है हम लोग को। फिर आगे आपको बढ़ना है, यहाँ पे आपको रेफरेंस नंबर वगैरह सब देना है। फिर एक और रेफरेंस नंबर लेना है जो बैलेंस अमाउंट है 2625, उसके लिए। उसके बाद फिर से आपको CR करना है। तो दूसरा जो हम लोग जो पास कर रहे हैं वो किसके लिए है, TDS के लिए। तो बाकी जितना बैलेंस रह जाएगा वो आपका TDS में जाएगा। तो ये हमारा जर्नल वाउचर एंट्री हो चुका है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे नरेशन में लिख सकते हैं बीइंग रिसीव्ड इनवॉइस फ्रॉम। तो हम लोग एक इनवॉइस बिल रिसीव किए, तो यहाँ पे लिखेंगे बीइंग रिसीव्ड इनवॉइस फ्रॉम, तो किनसे, हमारा जो चार्टेड अकाउंटेंट है कौन है, जैसे कि मैं यहाँ पे बताया RD associates, being received invoice from RD associates and TDS, और TDS का भी है and TDS towards internal audit लिख सकते हैं। ये हो गया है, नरेशन आपको दे देना है। उसके बाद फिर फटाफट आपको सेव करके आगे बढ़ जाना है। जर्नल वाउचर पास होने के बाद में अभी नेक्स्ट हम लोग का जो काम है वो पेमेंट करना है। तो उसके लिए आप लोग यहाँ राइट साइड में देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है पेमेंट। तो F5 में जाना है आपको। F5 press करने के बाद ये देखिए आपका पेमेंट वाउचर आ चुका है। तो सबसे पहले हम लोग किनको पेमेंट करेंगे, आरडी एसोसिएट्स, तो उनको हम लोग कर देते हैं क्या, DR। तो यहाँ से आपको इसको DR कर लेना है। कितना पेमेंट करना है, बत्तीस हजार तीन सौ पचहत्तर। तो यहाँ पे मैं डालता हूँ बत्तीस तीन सेवेंटी फाइव, ये मैं दे दिया हूँ।
अब अगेंस्ट रेफरेंस नंबर हम लोग जो पास किए थे जर्नल वाउचर उसका है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो आर डी एसोसिएट्स जीरो हो चुका है। अब हम लोग सीआर करेंगे कहाँ से पेमेंट कर रहे हैं, बैंक से, क्योंकि हम लोग बैंक में पैसा रखे थे तो यहाँ पे मैं बैंक से पेमेंट कर दिया। अभी बैंक में मेरा बैलेंस आप लोग देख सकते हो सत्रह हज़ार छः सौ पच्चीस बाकी है। मैं यहाँ पे ओपनिंग बैलेंस पचास हज़ार डाला था, आप प्लस माइनस करके एडजस्टमेंट देख सकते हो। इसको आप फटाफट आगे बढ़ते जाना है और बाकी का डिटेल्स देके नरेशन लिख देना है आपको। Being amount paid to RD associates यहाँ पे लिख सकते हैं। तो यहाँ नरेशन में हम लोग टाइप कर सकते हैं being amount paid to RD associates towards his invoice after deducting TDS, या जो आपको लगता है क्यों आप पे कर रहे हो वो सारे डिटेल्स आप दे सकते हो। फिर इसको आपको एक्सेप्ट कर लेना है सेव करते हुए। ये हमारा फर्स्ट पेमेंट हुआ है। अब हम लोग बाहर जाएंगे, एक बार बैलेंस शीट चेक कर लेते हैं। तो बैलेंस शीट के लिए आपको यहाँ पे आ जाना है बैलेंस शीट में, फिर एंटर दबाना है। आप लोग इधर देख सकते हो करंट एसेट में हमारा बैंक में बैलेंस है और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से पैंतीस हज़ार डिडक्ट हुआ है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इनडायरेक्ट एक्सपेंस दिखा रहा है, इंटरनल ऑडिट एक्सपेंस, और कौन सा मंथ है क्या है, सारे के सारे डिटेल्स आपको देखने के लिए मिलेगा। मैं बाहर आ जाता हूँ। अगर लेफ्ट साइड देखेंगे लियाबिलिटीज साइड में, तो यहाँ पे आप देखिए करंट लियाबिलिटीज में हमारा छब्बीस पच्चीस दिखा रहा है, जो कि आपका ड्यूटीज एंड टैक्सेस है। तो इसको हम लोग अभी तक का पेमेंट नहीं किए हैं। तो इसका पेमेंट के लिए फिर से हम लोग जाएंगे कहाँ पे, वाउचर में जाना है आपको। वाउचर्स में जाने के बाद पेमेंट वाउचर जाना है और यहाँ आपको डीआर करना है। तो क्या को डीआर करना है आपको याद रखना है, TDS ऑन इंटरनल ऑडिट को डीआर करना है। तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है, अगेंस्ट रेफरेंस नंबर लेना है। अब देखिए यहाँ पे हमारा रेफरेंस नंबर हम लोग जो जर्नल वाउचर में पास किए थे वो दिखा रहा है। मैं जैसे उसको सिलेक्ट किया आप लोग देख सकते हो यहाँ पे income tax को दिखा रहा है छब्बीस सौ पच्चीस रुपया income tax account DR हो गया है। अब इसको आपको फटाफट एंटर दबा के एक्सेप्ट कर लेना है। उसके बाद हम लोग कहाँ से पेमेंट करेंगे, मैं बताया था कि हम लोग TDS जो अमाउंट है पे करेंगे वो बैंक से करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे आपको एक्सिस बैंक सिलेक्ट कर लेना है। देखिए हमारा बैंक से दो हज़ार छः सौ पच्चीस माइनस हो चुका है और बैंक बैलेंस आप लोग देख सकते हो यहाँ पे पंद्रह हज़ार बैलेंस है। हमारा ओपनिंग बैलेंस यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड था, थर्टी फाइव थाउजेंड हम लोग का टोटल पेमेंट हुआ, तो उसके लिए हमारा बैलेंस है यहाँ पे फिफ्टीन थाउजेंड। फिर आगे बढ़ जाना है और यहाँ पे बाकी डिटेल्स चेक नंबर वगैरह सब दे देना है बैंक का, और फिर आपको नरेशन में लिख देना है बीइंग TDS पेड। फिर आपको एक्सेप्ट करके सेव कर देना है। अब बाहर आके एक बार चेक कर लेते हैं, फिर से हम लोग बैलेंस शीट में एक बार जाके देखते हैं। पहले बैलेंस शीट में जाने के बाद यहाँ पे आप लोग देखिए टोटल ओपनिंग डिफरेंस फिफ्टी थाउजेंड है और इधर करंट एसेट में पंद्रह हज़ार है, प्रॉफिट लॉस अकाउंट में पैंतीस हज़ार दिखा रहे हैं। बैलेंस शीट चेक करने के बाद हम लोग नेक्स्ट अभी देखेंगे TDS पेमेंट कैसे हुआ, क्या क्या हुआ। उसके लिए आपको जाना पड़ेगा डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में। फिर अंदर जाएंगे, अंदर जाने के बाद में यहाँ पे आप लोग देख सकते हो नीचे तरफ TDS रिपोर्ट्स लिखा हुआ है, इसमें आपको अंदर जाना है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो फॉर्म ट्वेंटी सिक्स क्यू है, इसको आपको अंदर जाना है।
यहाँ पे आप लोग डिटेल्स देख सकते हो, total voucher included in return, यहाँ पे डिडक्शन एट नॉर्मल रेट, यहाँ पे देखिए आप टोटल थर्टी फाइव थाउजेंड, वहाँ से आपका डिडक्टेड करंट पीरियड में कितना हुआ है छब्बीस सौ पच्चीस का TDS डिडक्ट हुआ है। टोटल डिडक्टेड यहाँ पे आपको दिखा रहा है, कौन सा महीने के लिए है, क्या है, ये सारे के सारे डिटेल्स आपको देखने के लिए यहाँ पे मिल जाएगा। अगर आपको इसको प्रिंट करना रहेगा तो यहाँ से आप प्रिंट में भी जा सकते हो, ऑल्ट पी दबा के करंट में जाएंगे, उसके बाद यहाँ पे आपका प्रीव्यू है, प्रीव्यू में आप देख सकते हो कैसे आएगा। तो ये आपका TDS का प्रीव्यू है, ऑल्ट जेड करके आप यहाँ पे जूम करके भी देख सकते हो। अब एस्केप दबा के मैं बाहर आ जाता हूँ। अगर हम लोग TDS आउटस्टैंडिंग देखते हैं तो यहाँ पे देखिए कोई भी आउटस्टैंडिंग नहीं है क्योंकि हम लोग ऑलरेडी पे कर चुके हैं। अगर आपको वाउचर चेक करना है क्या क्या वाउचर पास की, तो यहाँ से आप डेबुक में जा सकते हो। डेबुक में जाने के बाद में यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हम लोग पहले जनरल वाउचर पास किए पैंतीस हज़ार का, उसके बाद दो पेमेंट किए, एक आर डी एसोसिएट्स को दिए बत्तीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर का, and T D S on internal audit हम लोग पे किए हैं दो हज़ार छः सौ पच्चीस का। तो ये था कंप्लीट प्रोसेस TDS का, हम लोग कैसे एंट्री करेंगे वो भी टैली प्राइम में।
So this was all about today's lesson. उम्मीद है आप लोग को समझ में आया होगा। अगर आप फर्स्ट टाइम के लिए हमारा चैनल विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए और बने रहिए हमारा इस चैनल में इस तरीके से लेटेस्ट वीडियो लेसन अपडेट।